नमस्कार, Education Plus Academy पर आपका स्वागत है। आज से हम लोग एक नई सीरीज शुरू करने वाले हैं बेसिक मैथ का, जो एकदम जीरो लेवल से शुरू होगी और हम लोग इसे क्लास टेंथ तक का बेसिक कवर करेंगे। जिन छात्रों का बेसिक कमज़ोर होगा, इन वीडियो को लगातार वीडियो आएगी और इन लगातार वीडियो को अगर आप देख लेते हैं और जो होमवर्क दिया जाता है उसे कर लेते हैं तो आपका बेसिक मैथ बिल्कुल क्लियर हो जाएगा और आप कोई भी प्रकाशन की किताब को बना सकते हैं। तो बेसिक मैथ सभी छात्रों के लिए बहुत ही ज़रूरी होता है, क्योंकि उनका बेस बहुत कमज़ोर होता है, जिससे उनको गणित बहुत कठिन लगने लगता है। तो उन कठिन, उस गणित कठिन गणित को हम क्या करने वाले हैं, इजी बनाने वाले हैं, ताकि आप कोई भी गणित किसी भी तरह का सवाल हो तो इसे आसानी से सॉल्व कर सके। तो बेसिक गणित के लिए ये हमारा पार्ट वन है और ऐसे ही part one, part two, part three, जब तक कि ये बेसिक गणित ख़त्म नहीं हो जाता तब तक कि ये सीरीज चलती रहेगी। तो आप किसी भी कक्षा में पढ़ रहे हो, वन में, टू में, थ्री में या फिर टेंथ में, आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है ये क्लास। और एकदम जीरो से शुरू करेंगे, इसमें जीरो से शुरू होने के बाद ही हम लोग आगे की ओर बढ़ेंगे। जैसे आइए हम लोग सबसे पहला चीज़ जो होता है गणित का, उसको हम लोग सीखेंगे। तो गणित में सबसे पहले हम लोग किस बारे में जानते हैं, अंक के बारे में जानते हैं। गणित में जो सबसे पहला चीज़ होता है हमारा अंक होता है। इसको अंग्रेज़ी में हम लोग डिजिट कहते हैं। अंग्रेज़ी में हम लोग क्या कहते हैं इसे, डिजिट। तो अब देखिए ये डिजिट क्या होता है, तो डिजिट एक प्रकार का संकेत है। डिजिट क्या है, एक प्रकार का संकेत है, अंक एक प्रकार का संकेत है, जिसका प्रयोग हम लोग संख्याओं को लिखने में करते हैं, है ना। अगर अंक की परिभाषा पूछा जाए तो कहेंगे अंक एक प्रकार का क्या है, संकेत है, एक प्रकार का संकेत है जिसका प्रयोग संख्याओं को लिखने में करते हैं, है ना। डिजिट क्या है? एक प्रकार का संकेत होता है जिसका प्रयोग हम लोग संख्याओं को लिखने में करते हैं। तो हमारे पास टोटल दस डिजिट है। जब ये गणित शुरू हुई थी उस समय हमारे पास टोटल नौ डिजिट थे, मतलब वन से लेकर के नाइन तक। वन से लेकर के कहाँ तक थे? नाइन तक। फोर, फाइव, सिक्स, सेवन, एट और कितना? नाइन। लेकिन जब बाद में जीरो का आविष्कार हुआ तब हमारी संख्याएँ टेन से आगे की तरफ लिखने शुरू हो गई थी। तो इसमें एक और अंक शामिल हो जाता है, कौन? जीरो। अच्छा, यहाँ जीरो से लेकर के नौ तक की अंकों को हम लोग अंक भी कह सकते हैं, अंक भी कह सकते हैं और इसे संख्या भी कह सकते हैं। ठीक है, क्योंकि संख्याएँ ऐसे तो जनरली संख्या अंकों से मिल कर के बनता है, तो संख्या भी इसे इसलिए कहेंगे क्योंकि हमारी शुरुआत भी यहीं से है, है ना। एक संख्या भी होता है और एक क्या होता है, अंक भी होता है। तो जीरो से लेकर के नौ तक के हमारे पास अंक हैं, टोटल दस अंक हैं और इन अंकों से मिलकर के ही किसका निर्माण करते हैं हम लोग? संख्या का। संख्या को हम लोग अंग्रेजी में क्या कहते हैं? नंबर कहते हैं। संख्या को अंग्रेजी में क्या कहते हैं? नंबर कहते हैं। तो आपने अभी तक देख रहा होगा कि ये हम लोगों ने अभी तक एकदम बिल्कुल जीरो लेवल से शुरू किया है, यानी जीरो, वन, टू, थ्री, इन सब चीज़ों की जानकारी लिए हैं। तो अब हम लोग संख्याओं को किस प्रकार से लिखेंगे ये हम लोग देखेंगे। जीरो से लेकर के नौ तक के अंकों को हमने लिख लिया। अगर संख्या का डिफिनेशन पूछा जाए तो क्या बोलेंगे हम लोग कि अंकों से मिला करके संख्या का निर्माण किया जाता है, है ना। अंकों को मिलने से जिस चीज़ का निर्माण होता है वो हमारा क्या कहलाता है? संख्या कहलाता है। जैसे एग्जाम्पल के रूप में देखें, जैसे वन है, है ना, नाइन तक का तो हो गया था, लेकिन वन है और इससे छोटा कौन है? जीरो। तो हमारा क्या हो जाएगा संख्या टेन। इसके बाद वन है, वन हो जाएगा इलेवन, वन है टू हो जाएगा, one three one four one five one six one seven dot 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 करके ऐसे ही आगे ये संख्या बढ़ती जाएगी। ठीक है, तो संख्याओं को हम लोग यहाँ तक के, अब हम लोग यहाँ से लेकर के सौ तक की संख्याओं को आसानी से लिख सकते हैं। जैसे ऐसे करके अगर हम लोग बीस तक जाते हैं तो फिर यहाँ से हमारा क्या होता है, दो पर एक हो जाएगा इक्कीस, फिर दो पर दो कितना हो जाएगा बाईस, फिर दो पर तीन कितना हो जाएगा तेईस, फिर दो पर चार कितना हो जाएगा चौबीस, दो पर पाँच, ऐसे कर कर के हम लोग कहाँ तक जाएंगे तीस तक। फिर तीस से आगे जैसे ही बढ़ते हैं तो तीन एक हो जाएगा तीन दो हो जाएगा, तीन तीन हो जाएगा, और ऐसे ऐसे करके हम लोग कहाँ तक जाते हैं, चालीस तक। फिर इकतालीस, बयालीस, सैंतालीस, पचास तक जाएंगे, फिर इक्यावन, बावन, ऐसे करके हम लोग संख्याओं को एक से लेकर के सौ तक के संख्या तक के हम लोग आसानी से लिख सकते हैं। ठीक है, इसके आगे की भी संख्याओं को लिख सकते हैं। जैसे जब हम लोगों ने सौ तक की संख्याओं को लिख लिया तो अब एक सौ एक हम लोग कैसे लिखेंगे ये देखिए जानते हैं। देखिए एक सौ एक लिखने के लिए हम लोगों को दस लिखेंगे और उसके बाद कितना देंगे, एक। एक सौ दो लिखना है तो दस लिखेंगे, दो देंगे। एक सौ तीन लिखना है तो दस लिखेंगे और तीन देंगे। तो ऐसे करके हम लोग कहाँ तक लिख सकते हैं, एक सौ दस तक। अब एक सौ ग्यारह लिखना है तो एक सौ ग्यारह लिखने के लिए क्या करेंगे, एक लिखेंगे और ग्यारह लिख देंगे। एक सौ बारह लिखना है तो एक लिखेंगे और बारह लिख देंगे, है ना। तो ऐसे कर कर के दो सौ तक, दो सौ से फिर तीन सौ, तीन सौ से चार सौ, ऐसे ही हमारी संख्याएं धीरे धीरे क्या होती जाएगी, बढ़ती जाएगी। तो इस प्रकार से हम लोग संख्याओं को लिख सकते हैं। अब आइए चलते हैं अगले टॉपिक पे। देखिए इन चीज़ों को सीखने के बाद, है ना, गिनती को सीखने के बाद हम लोग क्या सीखते हैं, तो पहाड़ा सीखते हैं। पहाड़ा कम से कम आपको एक से लेकर के पच्चीस तक का याद हो जाना चाहिए, है ना। पहाड़ा कम से कम तो एक से लेकर के पच्चीस तक का याद होना चाहिए। इससे आपकी कैलकुलेशन भी अच्छी रहेगी और कोई भी सवालों को हम लोग आसानी से सॉल्व कर पाएंगे, नहीं तो बार-बार हम लोगों को गुना करना पड़ेगा। तो अब हम लोग इससे भी आगे बढ़ते हैं, पहाड़े से आगे। तो इसके बाद गणित में हम लोग क्या सीखते हैं, जोड़ सीखते हैं। क्या सीखते हैं, जोड़। जोड़ किस प्रकार से सीखते हैं, तो जोड़ हम लोग एकदम इजी में पहले क्या सीखते हैं, एकदम इजी वाला जोड़ सीखते हैं। जैसे यहाँ फोर है और इसमें ऐड कर देते हैं कितना, फाइव को। तो फोर में फाइव को ऐड करेंगे नाइन हो गया। अगर एट था इसमें किसको ऐड कर देंगे, थ्री को, तो एट और थ्री कितना हो जाता है, इलेवन। इसे लकीर खींच करके, जिनको नहीं आता है वो लकीर खींच करके इसे बनाते हैं। ठीक है, तो ये हम लोगों का एक बेसिक लेवल हो गया, एकदम छोटा स्तर से हम लोग जोड़ सीख लिए। अब आते हैं कि दो दो अंकों का जो जोड़ होता है, दो अंकों की संख्याओं का, उसे हम लोग किस प्रकार से बनाते हैं। ये अभी हम लोग बिना हासिल का जोड़ सीख रहे हैं। फोर फाइव है और यहाँ से थ्री टू हो गया। अब इसे क्या कर देना है, ऐड करना है, जोड़ देना है।
तो देखिए पाँच और दो कितना, सात, और चार और तीन कितना, सात। अगर आठ है, एक है, छः है और यहाँ से एक रहेगा। इसे भी क्या करना है, ऐड करना है। तो छः और एक कितना हो गया, सात, आठ और एक कितना हो गया, नौ। तो हम लोग बिना हासिल का ये जोड़ सीख रहे हैं, ठीक है। इसके बाद हम लोग क्या करते हैं, हासिल वाला जोड़ सीखते हैं, है ना। हासिल वाला, हासिल वाला जोड़ में हम लोगों को क्या है कि इसमें जब जोड़ते हैं संख्याओं को तो हम लोगों को दो अंक मिल जाता है। यहाँ तक छः और एक जोड़े तो सात मिला, एक ही अंक मिल रहा था। लेकिन जब हासिल वाला जोड़ आता है तो उसमें हम लोगों को कितने अंक मिल जाते हैं, जोड़ने के बाद दो अंक मिल जाते हैं, जिससे हम लोगों को जोड़ने में कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है। जैसे फोर और एट है, यहाँ हम लोग ले लेते हैं एट और टू, है ना। जोड़ की प्रक्रिया जो है हमारा लास्ट से होता है, है ना, लास्ट से होता है, दाहिने तरफ से होता है। आठ और आठ को अगर आप जोड़ेंगे तो ये कितना आता है, सोलह आता है। आठ और आठ को आप जोड़ेंगे तो कितना आएगा, सोलह। तो अब इस अनुसार तो सोलह का यहाँ सोलह लिख दिया जाना चाहिए। तो अगर सोलह का सोलह लिख देंगे तो ये हमारा क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा, ठीक है। तो आठ और आठ सोलह होता है, तो इसका जो लास्ट वाला अंक है ना, इकाई वाला अंक है, उसी को हम लोग लिखते हैं, और बाकी जो अंक बचेगा वो किस में चला जाएगा, हासिल में चला जाएगा। तो हासिल को क्या करते हैं कि अगली संख्या को जब जोड़ते हैं ना, तो जोड़ने के बाद जो संख्या आती है उसमें ऐड कर देते हैं उस हासिल को भी। जैसे आठ और आठ सोलह, तो सोलह का लिख दिए कितना, छः, हासिल बच गया एक, चार और दो छः, छः और एक कितना हो जाएगा, सात, ठीक है। जैसे नहीं समझ में आया तो आठ लिखिए, यहाँ नौ लिख लेते हैं, यहाँ भी आठ लिख लेते हैं। अब इसमें क्या करना है, हम लोगों को ऐड करना है, ठीक है। आठ और नौ को ऐड करेंगे तो ये आ जाएगा सत्रह। आठ और नौ को ऐड करेंगे तो क्या आ जाएगा, सत्रह। तो लास्ट में कितना है बताइए, सात है। लास्ट में कितना है, सात है। तो एक ही अंक लिखना है। अगर जोड़ने के बाद दो अंक आ जा रहा है तो हम लोग को दो अंक नहीं लिखना है, बल्कि क्या लिखना है, एक ही अंक लिखना है। अब यहाँ से अगली बार हासिल को जोड़ेंगे, नौ और आठ कितना, सत्रह, और इसका हासिल बचा हुआ था एक, तो सत्रह और एक कितना हो जाएगा, अट्ठारह।
ठीक है, तो ये हमारा दो संख्याओं का जोड़ हो गया और दो अंकों का ही ये जोड़ हम लोगों ने बनाया है। आइए हम लोग और भी इससे थोड़ा टफ लेते हैं, तीन अंकों का जोड़ लेते हैं, या फिर जिस तरह से हम लोग दो अंकों का जोड़ सॉल्व किए हैं उसी तरह से अन्य अंकों को भी हम लोग क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे। जैसे four five six eight nine eight nine और फोर। अब इसे हम लोग क्या करते हैं, ऐड करते हैं। तो यहाँ से देखिए आठ और नौ कितना हो गया, सत्रह। आठ और नौ कितना हो गया, सत्रह। ठीक है, तो सत्रह का क्या लिखेंगे हम लोग, सात लिखेंगे, और ये एक क्या रह जाएगा हमारा, हासिल रह जाएगा। और इसे हम लोग कहते हैं कि एक अपने हाथ में लेकर के चलिए, हाथ में बचा कितना, एक। आठ और छः कितना, चौदह, और ये जो हाथ में बचा था, ये हासिल बचा था, उसे ऐड कर देंगे तो चौदह और एक कितना हो जाता है, पंद्रह। फिर से पंद्रह ऐसे लिखाता है तो इसका भी क्या बचेगा, हासिल एक बचेगा। नौ और पाँच कितना होता है, चौदह, और चौदह और एक जोड़ेंगे तो फिर से पंद्रह आ गया। तो पंद्रह का लिखेंगे लास्ट वाला अंक मतलब कितना, पाँच, और ये एक जो हमारा बच गया उसे अगली बार जोड़ेंगे, चार और चार कितना, आठ, आठ और एक कितना हो जाएगा, नौ। तो इस वीडियो में हम लोगों ने क्या-क्या जाना है, तो इस वीडियो में हम लोगों ने अंकों के बारे में जाना कि हमारे पास कितने अंक हैं। तो टोटल हमारे पास कितने अंक हैं, दस अंक हैं, और इन्हीं अंकों का प्रयोग करके हम लोग किसका, किसको लिखते हैं, संख्याओं को लिखते हैं। इसके बाद हम लोगों को टेबल वगैरह आता है, इसे गिनती हम लोग कहते हैं। और टेबल एक से कम से कम पच्चीस तक को, पच्चीस तक का टेबल आपको याद ही होना चाहिए। और इसके बाद हम लोगों ने क्या सीखा, तो एक अंकों का जो सिंपल सा ऐड होता है, सिंपल सा जोड़ होता है, उसे हम लोगों ने सीखा। जैसे चार और पाँच कितना हो गया, नौ, आठ और तीन कितना हो गया, ग्यारह। अब उसके बाद हम लोग सिंपल जोड़ ही सीखे, मतलब बिना हासिल वाला ही जोड़ सीखा, लेकिन ये दो अंकों का था, या फिर तीन अंकों का रहेगा, चार अंकों का रहेगा, पाँच अंकों का रहेगा, तब भी हम लोग इसे इसी तरह से बनाएंगे बिना हासिल का। ठीक है, जैसे यहाँ छः रहता और सात रहता, छः रहता और दो रहता, तो छः और दो कितना हो जाता, आठ हो जाता। इसमें हासिल का कोई लफड़ा नहीं है। अब हम लोगों ने यहाँ से क्या सीखा, दो अंकों का हासिल वाला सीखा, फिर चार अंकों वाला जोड़ सीखा हम लोगों ने इसमें, है ना, यहाँ से। तो आज की वीडियो में हम लोग इतना ही जानेंगे, बाकी घटाव, गुना और भाग हम लोग नेक्स्ट वीडियो में सीखेंगे, यानी कि पार्ट टू में। अगर वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और इसे शेयर कीजिए। Thank you.